हेलो बच्चों, गुड मॉर्निंग। class 10th का सेशन चल रहा है 24 और 25, और इसमें हम जानते हैं शुरू करने वाले हैं आज मैथमेटिक्स का पहला चैप्टर रियल नंबर। क्या शुरू करने वाले हैं? रियल नंबर यानी कि वास्तविक संख्याएं। हमारी जो क्लास होगी वो मिक्स होगी, बहुत बड़े एपिसोड नहीं होंगे, बहुत बड़े लेक्चर्स नहीं होंगे जिसमें आपको बोरियत नहीं महसूस होगी। हाँ, प्रैक्टिस करना पड़ेगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए क्या करना पड़ेगा? लगातार कंसिस्टेंट एक एक लेक्चर, एक एक एपिसोड देखने पड़ेंगे, ठीक है ना। तो आइए डिस्कशन करते हैं रियल नंबर के बारे में, वास्तविक संख्याओं के बारे में। और ये है लेक्चर नंबर 1। क्या है? Lecture number 1। अब जो पहला लेक्चर है, पहले लेक्चर से ही आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, नॉलेज मिलनी चाहिए। रियल नंबर, वास्तविक संख्याएं किसे कहते हैं? जितने भी नंबर्स हैं वो रेशनल नंबर्स हों या इरेशनल नंबर, वो परिमेय संख्याएं हों या अपरिमेय संख्याएं, सारे की सारी संख्याएं क्या हैं? रियल नंबर हैं, यानी वास्तविक संख्याएं। अब आप मन में चल रहा होगा पॉजिटिव हो तो रियल नंबर होगा या निगेटिव हो तो रियल होगा। भाई पॉजिटिव भी रियल होगा, निगेटिव भी रियल होगा। मैंने क्या कहा कि जितनी भी संख्याएं हैं वो सारी संख्याएं क्या हैं? वास्तविक संख्याएं हैं। वास्तविक संख्याओं का समूह आप लिख सकते हैं, जैसे मैं लिखना चाहूं वन टू थ्री रूट टू, है ना, या वन बाई फोर, कुछ भी, ये सारी संख्याएं क्या हैं? वास्तविक संख्याएं हैं। ये सारी कौन सी संख्याएं हैं? वास्तविक संख्याएं हैं, यानी रियल नंबर्स हैं। अब थोड़ी सी और आगे बढ़ते हैं। क्या इतने ही रियल नंबर्स हैं? नहीं, और भी हैं, अप टू डॉट डॉट। क्या इतने ही रियल नंबर्स हैं? और भी हैं, अप टू डॉट डॉट। <clears throat> मतलब निगेटिव में भी नंबर्स जा सकते हैं। जैसे मैं चाहूं तो लिख सकता हूं minus one is also a real number, minus one is also a real number, one is also a real number, two three root two, one by four, root eleven, root seven, ये सारे क्या हैं? जल्दी बोलो, ये सारे के सारे क्या हैं? ये सभी क्या हैं? वास्तविक संख्या हैं। क्या है? वास्तविक संख्या है। क्या ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ? अब अगर हम वास्तविक संख्याओं को क्लासिफाई करना चाहें तो कर सकते हैं दो प्रकार से। एक होती है परिमेय संख्या और एक होती है अपरिमेय संख्या। पहला क्या होता है? परिमेय संख्या। परिमेय संख्याएं क्या होती हैं? परिमेय संख्याएं को हम रेशनल नंबर कहते हैं। क्या कहते हैं? Rational number. अब ये परिमेय संख्याएं क्या होती हैं? उन सभी संख्याओं को हम परिमेय संख्या कहते हैं जिनको हम p by Q के फॉर्म में लिख सकते हैं। All those number which can be express in the form of p by Q, जो किस फॉर्म में? P by Q। अब p by Q का मतलब ऐसा नहीं है कि P सिर्फ पी क्यू, मतलब a by b, x divided by y, इस फॉर्म में अगर आप किसी को लिखते हैं तो वो संख्याएं क्या कहलाती हैं? रेशनल नंबर कहलाती हैं। थोड़ा सा और बोल दूं, जैसे 4 है ये भी एक रेशनल नंबर है। क्यों? क्योंकि आप लिख सकते हैं फोर बाई वन।
अब ये मत चले कि ये रेशनल नंबर नहीं है, मैं कह दूं माइनस वन एक रेशनल नंबर है, माइनस टू एक रेशनल नंबर है, थ्री या वन या टू एक रेशनल नंबर है, परिमेय संख्या है। क्लियरिटी आ रही है? दूसरी है, दूसरी होती है अपरिमेय संख्या। क्या है? पह, ये तो पहला पॉइंट मिला, अब दूसरा पॉइंट मिला अपरिमेय यानी कि इररेशनल नंबर। इररेशनल नंबर बहुत आराम से हम पढ़ाएंगे, बहुत आराम से, ध्यान से देखना। इररेशनल नंबर यानी कि अपरिमेय संख्या किसे कहते हैं? अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या। अब अपरिमेय संख्याएं कौन सी होती हैं? वह सभी संख्याएं जो इस फॉर्म में ना लिखा जा सके, जो p by Q के फॉर्म में ना लिखा जा सके, जो इस रूप में एक्सप्रेस ना किया जा सके, उसे हम कहते हैं अपरिमेय संख्या। जैसे रूट टू क्या है? एक इररेशनल नंबर है। रूट सेवन क्या है? एक इररेशनल नंबर है। रूट थ्री बाई फोर क्या है? एक इररेशनल नंबर है, क्योंकि रूट थ्री को एक्सप्रेस नहीं किया जा सकता p by Q के फॉर्म में, और ये बाई फोर तो है, अगर ये सिर्फ वन बाई फोर होता तो ये रेशनल नंबर हो जाता। क्या हो जाता? रेशनल नंबर। लेकिन ये p by root three by four है, इसलिए ये क्या है? एक इररेशनल नंबर है। जल्दी बोलो, क्लियरिटी आ रही है? क्लियरिटी आ रही है बच्चों? अब ये जो अपरिमेय संख्याएं होती हैं वो भी दो प्रकार की होती हैं। सॉरी, जो परिमेय संख्याएं, अपरिमेय, अपरिमेय संख्या को छोड़ दीजिए, अब हम बात करेंगे किसकी? परिमेय संख्या की। जो परिमेय संख्या होती है यानी कि जो रेशनल नंबर होते हैं, क्या होते हैं? जो रेशनल नंबर होते हैं, ये भी दो प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? जल्दी बोलो। एक होता है पूर्णांक यानी कि इंटीजर। क्या होता है? पूर्णांक संख्या होती है, एक होती है पूर्णांक संख्या, और दूसरी होती है भिन्न संख्या। अब दोनों को एक्सप्लेन करेंगे, बहुत ध्यान से देखो आप। पूर्णांक मतलब इंटीजर, क्या? इंटीजर, और दूसरा है आपका फ्रैक्शन, भिन्न का मतलब फ्रैक्शन, ठीक है ना। अब चलो देखो, इंटीजर किसे कहते हैं, पूर्णांक किसे कहते हैं? जो p by Q के रूप में ना लिखा जा सके, those numbers which can not be express in the form of p by q, जो p by Q के फॉर्म में ना लिखा जा सके वो क्या होते हैं? पूर्णांक संख्या होती है। मतलब जैसे, नहीं सॉरी, इसको मत बोलो, जो whole number, all those numbers which are whole number as zero is called integer. वो सारे नंबर्स जो होल हों उनको p by Q की नीड ना हो, एक्सप्रेस किया जा सकता है पर नीड नहीं है उनकी। क्या बोला मैंने? एक्सप्रेस किया जा सकता है लेकिन उनकी नीड नहीं है। जैसे मैं कह सकता हूं कि टू एक पूर्णांक है, वहीं माइनस टू भी एक पूर्णांक है, सेवन भी एक पूर्णांक, माइनस सेवन भी एक पूर्णांक है, और थ्री भी एक पूर्णांक है, से फोर भी पूर्णांक है, अप टू डॉट डॉट। ये सारे नंबर्स क्या हैं? ये एक पूर्णांक है, इंटीजर है। अगर वहीं हम p by Q के रूप में बात, फ्रैक्शन की बात करें वे सभी नंबर्स, वो सारे फ्रैक्शन, अ, पूर्णांक इंटीजर्स को अगर मैं पी बाई क्यू के रूप में लिख दूं, सारे integer, all those integers which can be written in the form of P by Q, तो वो क्या हो जाएंगे, जल्दी बोलो, वो हो जाएंगे हमारे फ्रैक्शनल नंबर, यानी फ्रैक्शन हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? फ्रैक्शन हो जाएंगे। जैसे मैं इसी नंबर को, जैसे मैं टू बाई फोर लिख दूं, ये क्या है, एक फ्रैक्शन है। अगर मैं वन बाई फोर लिख दूं, ये क्या है, एक फ्रैक्शन है। अगर हम बात करें, अ, माइनस वन बाई थ्री लिख दूं, तो ये भी एक क्या है, फ्रैक्शन है। मेरे कहने का मतलब है कि इसको हम फ्रैक्शन कहते हैं अगर इंटीजर को उठा करके, ध्यान रहे, अगर इंटीजर को हम p और q न्यूमरेटर डिनोमिनेटर के फॉर्म में लिख सकें तो उसे हम क्या कहते हैं, फ्रैक्शन कहते हैं, भिन्न कहते हैं। अब आती है बात, जैसे टू बाई फोर है, ऊपर वाला जो होता है इसको न्यूमरेटर बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यूमरेटर बोलते हैं, मतलब कि अंश बोलते हैं, ठीक है ना। और जो नीचे वाला होता है बच्चों, इसको बोलते हैं डिनोमिनेटर, ठीक है ना। अब डिनोमिनेटर इसको बोलते हैं, इसको न्यूमरेटर बोलते हैं, डिनोमिनेटर को हम हर बोलते हैं। यानी आप ऐसे बोल सकते हैं कि जो ऊपर वाला है ये अंश है, लेकिन वही नीचे वाला जो है वो क्या है, वो एक हर है। क्लियर यार? अब सोच रहे होंगे आप, सर ये सब तो हमने बहुत पहले पढ़ा है। हाँ पढ़ा है, रिवीजन करा रहा हूं कि आपके घर में अगर कोई छोटा बच्चा हो तो ये ना हो कि आप उसको नहीं पढ़ा पा रहे हैं। और आपको बता दूं, जब तक आप छोटे बच्चों के बुक को पढ़ करके आप उनको समझाने नहीं लगेंगे ना, तब तक उनको लगेगा भैया को आता नहीं है, दीदी को आता नहीं है। तो एक अच्छी इमेज अपने भाई बहन भतीजे के बीच में बनाने के लिए क्या करना चाहिए आपको? जी हाँ, छोटी-छोटी चीज़ें देखनी चाहिए। और जब वो पढ़ने बैठे तो उनसे क्या करना चाहिए, इंगेज होना चाहिए, मिलना चाहिए, दो मिनट बात करना चाहिए। तो उनको लगेगा अरे भैया तो हमारे हमसे पूछते रहते हैं, तो वो समय का पूरा सदुपयोग करेगा। जो गलतियां हमने आपने की होगी वो गलती वो नहीं करेगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से हमने बता दिया कि जो रेशनल नंबर होते हैं वो दो होते हैं। पहला दो क्लासीफाई किया गया है दो प्रकार में। पहला हमने कहा प-, अम, इंटीजर के फॉर्म में और दूसरा फ्रैक्शनल नंबर यानी फ्रैक्शन के फॉर्म में। अब हम बात करते हैं जो इंटीजर होते हैं वो बेसिकली थ्री टाइप्स के होते हैं। पहला होता है पॉजिटिव इंटीजर। क्या होता है? Positive integer. दूसरा क्या होता है? जीरो इंटीजर। और तीसरा क्या होता है? निगेटिव इंटीजर। क्या बोला मैंने? निगेटिव इंटीजर। ध्यान रहे, पॉजिटिव इंटीजर, जीरो और निगेटिव इंटीजर। अब पॉजिटिव इंटीजर, सारी की सारी इंटीजर्स जो पॉजिटिव हों वो पॉजिटिव इंटीजर, जैसे वन से लेकर के कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, ये सब क्या है? One two three four five up to dot dot, ये सब क्या है? पॉजिटिव इंटीजर है। अब निगे-, जीरो की बात करोगे तो आप जीरो इंटीजर जीरो ही होगा और कुछ भी नहीं है। निगेटिव इंटीजर माइनस वन से लेकर के minus two, minus three up to dot dot कहाँ तक, इन्फिनिटी तक, बिगनिंग, और यहाँ भी आप लिख सकते हो इन्फिनिटी। ये सब क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है, ये जीरो है और ये एक निगेटिव इंटीजर है। इस तरीके से बच्चों हम बहुत आराम से, बहुत स्मूथली क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं किसको, वास्तविक संख्या यानी कि इस चैप्टर को। क्लियरिटी आ रही है? अब हम अगर बात करें थोड़ा सा और आगे बढ़ते हुए तो वास्तविक संख्याओं पर जो ऑपरेशंस होते हैं, क्या मैंने कहा कि ऑपरेशंस ऑन रियल नंबर, अब हम इसकी बात करेंगे, इसी समय क्लियर करते हैं। ऑपरेशंस ऑन रियल नंबर, जो रियल नंबर्स होते हैं उन पर कौन-कौन से ऑपरेशन हो सकते हैं? अरे भाई उन पर एडिशन हो सकता है, सब्ट्रैक्शन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है, डिवीजन, थोड़ा रुक जाओ, डिवीजन हो सकता है या नहीं हो सकता, कमेंट करके बताओ। क्या बोला मैंने कि एडिशन हो सकता है, मल्टीप्लिकेशन हो सकता है, डिवीजन मुझे नहीं पता, आप कमेंट करके बताओगे कि डिवीजन पॉसिबल है या नहीं। और इंटीग्-, अ, अ, क्या बोला मैंने, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, तीन तो मैंने बता दिया, हाँ पॉसिबल है, पर इंटीग्रेशन, सॉरी डिवीजन मैं नहीं बता रहा। इसका मतलब क्या करना पड़ेगा आपको, जी हाँ बताना पड़ेगा, कमेंट करना पड़ेगा। कमेंट करके बताओ, नेक्स्ट वीडियो में मैं बताऊंगा कि इसे सब्ट्रैक्ट किया जा सकता है या नहीं, सॉरी डिवीजन किया जा सकता है या नहीं। जैसे मैं बात करता हूं, कोई भी रियल नंबर है, जैसे टू एक रियल नंबर है और रूट फाइव एक रियल नंबर है। ध्यान रहे ये रेशनल नंबर है, जबकि यही ये इरेशनल नंबर है। इनको हम ऐड करके दिखाते हैं, इनको हम ऐड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, ऐड करेंगे तो रिजल्ट आएगा टू प्लस रूट फाइव। अगर हम इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो सब्ट्रैक्ट करने पर ये क्या हो जाएंगे, टू माइनस रूट फाइव। क्या हो जाएंगे, टू माइनस रूट फाइव। <clears throat> अगर हम इनको मल्टीप्लाई करें, क्या करें, मल्टीप्लाई करें तो ये हो जाएगा टू इंटू रूट फाइव यानी टू रूट फाइव। क्लियरिटी आ रही है? आंसर सामने है आपके। पर डिवीजन पॉसिबल है कि नहीं, मैंने क्या कहा, एक क्वेश्चन आपके लिए छोड़ा मैंने। क्या बोला मैंने कि एडिशन मैंने बताया, सब्ट्रैक्शन भी मैंने बताया, मल्टीप्लिकेशन भी मैंने बता दिया है, पर डिवीजन आपके लिए मैंने छोड़ दिया है। कमेंट करो हो सकता है या नहीं, ये, अ, डिवीजन की ऑपरेशन पॉसिबल है या नहीं, ये आपको कमेंट करना है। उसके बाद में हम बात करते हैं यूक्लिड डिवीजन लेमा की। किसकी बात करते हैं, यूक्लिड डिवीजन लेमा। अब हम एक बार देख लें कि आपको प्रॉपर दिखाई दे रहा है या नहीं, क्या आप प्रॉपर देख पा रहे हैं? ठीक है, बहुत बढ़िया। तो बच्चों हम यूक्लिड डिवीजन लेमा, अ, सोच रहा हूं मैं कि इसमें नहीं, हम नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करते हैं। किसमें? नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे क्या, यूक्लिड डिवीजन लेमा का। तो भूल ना जाना, नेक्स्ट लेक्चर देखना। हाँ, कमेंट करके, अगर आप कमेंट करके बताते हैं तो मेरा उत्साह बढ़ता है, बढ़ता है और अपने फ्रेंड को शेयर करके ये जानकारी उन तक पहुंचाइए। आपका फायदा हो रहा है, उनका भी फायदा होना चाहिए। तो wish you all the best from my side. Thank you so much, thank you so much.